जी एवं शिकर स्मिलां में पियमोदी की जमकर तारीफ हुई है पियमोदी की तारीफ फ्रांस की राज़पती इम्हान्यवि mund rozp की है जीएवन समिट में भारत की च्छाप हर जगे दिखनेको मिल रही है इतली की पीम जोजिया मैलोंी नमस्ते के जरीए मेहमानों का स्वागत कर रही है तो वहीं जी सेवन शुकर समिलने चीन की टेंशन दस गुना बढ़ा दी है जी सेवन में भारत का कम मोधी का ग्लोबल अंदाज भारत के साथ हाथ मिलाने के लिए सोपर पावर बेथा जी सेवन में टॉप पर पी एम मोधी का एजेंडा बड़ा मंच, बड़े लीडर और बोल्ड फ्रैसले इटली के अपोलिया में सुपरीम लीडर्स के बीच दिखी गर्म जोशी ने कई मुलकों की टेंशन बढ़ा दी है ये मेल मिला सार्थक वारताला बड़े मसलों को एक जटके में हल करने की गैरंटी दे रहे हैं क्योंकि इटली के अपोलिया में G7 का स्टेट सजा है दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्तियां यहां चुटी है वैश्विक मसनों के समाधान की कोशिशें हो रही है लेकिन जिस एक हस्ती ने इस बार G7 की सारी सुर्खियां बटोरी है वो हैं भारत के प्रधान मंत्री नरेंद मोदी PM मोदी का ऐसा जूरदार वेलकम इटली में हुआ है जिसकी हर जगह चर्चा है G7 में मोदी की धूम मची है PM मोदी से मेल मुलाखात के लिए शक्तिशाली देशों की सुप्रीम लीडर की बेता भी देखते ही बन रही है मेजबान इटली की ब्रधान मंत्री जॉर्ज या मैलोनी ने G7 में सबसे ज्यादा एहमियत PM मोदी को दी है G7 जैसे बड़े मंच पर भारत का ऐसा दबदबादे कुछ देशों की बेचैनी भी पड़ गई है इटली में हो रहे G7 शेखर संबेलन पर दुनिया भर की निगाहें ठीके हुई है क्योंकि G7 में जुटे लीडर निरायक फैस्त ले ले सकते है G7 में कौन-कौन मौजूद है ये जाने है इटली के प्रधान मंत्री जॉर्जिया मेलोनी के निमंत्रण पर PM मोदी G7 के आउट्रीट सत्र में भाग लेने पहुचे है अमेरिका के राश्वपती जो बाइडन G7 समों के सदस्य के तौर पर समिट में हिस्सा ले रहे हैं प्रांस के राश्वपती इमानोल मैप्रोह, प्रिटन के प्रधान मंत्री रिशी सुनग, जर्मन चांस्लर ओलावस कॉल्ड, कैनडा के राश्वपती जस्टिन ट्रूडो और जापान के जब्धानमंत्री फ्वोमियो किशिदा भी समूं के सदस्य देश के नीथा गेनाते शिकर सम्मेलन में हिस्सा ले रहे हैं। इन ग्लोबल लीडर के साथ कई देशों के सुप्रीम लीडर को भी जी सबंग समिक में निमंत्रा दिया गया है। क्योंकि इस बार G7 का एजंडा व्यापत है इटली में जूटी महाशक्तियों का उदेश दुनिया में वड़ती महगाई और व्यापार से जोड़ी चिन्ताओं के बीच वैश्विक अर्थ ब्यवस्थाओं को स्थिर करने के लिए आर्थिक नीथियों को कॉडिनेट करना है शिकर सम्मेलन में कारवन और सर्जन को कम करने और सस्टेनेबल एनर्ची को बढ़ावा देने की रण्मीती भी बनाई जाएगा जिससे जलबायू परिवर्तिन से निप्ता जा सकी जी सेवन में वेश्विक स्वास्थ ब्यवस्था को बेतर बनाने के लिए स्वास्थ आपाद काल के लिए सिस्टम को और बेतर बनाने पर जोट दिया जाएगा इसके अलाबा जी सेवन में दुनिया भर में चल रहे सैन में संदर्श पर चर्चा होनी है खास कर रूस योक्रेन युद्ध पर G7 समों के देशकों का पूरा फोकस है G7 समित में शामिल हुए योक्रेन के राशवदी जैलन्सकी को शिकर संबिलन से बड़ी खास है क्योंकि अपुलिया में G7 के स्टेज पर योक्रेन के हालाद पर एक पूरे सत्र का आयोजन किया गया है योक्रेन के राशवदी ने PM मोदी को गले लगा कर दोस्ति का इजहार किया है PM मोदी ने जैलन्सकी से मुलातात के बाद सोशल मीडिया में पोस्ट कर रूस योक्रेन युद्ध को शांती से हल करने का रास्ता भी सुचाया है G7 में एशिया महभीव से सिर्फ भारत को निमंतर दिया गया है जबकि दूसरे सर्वोच नेताओं में तुर्किय के राश्वपती रेचप तैयब अर्दौान, ग्राजील के राश्वपती लूला डसलपा, अल्जीरिया के राश्वपती अब्दिल मधजीद तेब बॉन, कीनिया के राश्वपती विलियम भूटो और त्योनेशियाई राश्वपती कैस साईड भी G7 में आमन इंदाज में किया, उससे भारत का मांग बढ़ा है, मैलोनी ने एक नए, दो नेताओं का स्वाधत नमस्ते के जरिया किया, जिसके बाद उनका वीडियो सोचल मीडिया में वाइरल हो गया, G7 में नमस्ते डिप्लोमैसी का डंका वजनी की वज़ब, PM मोधी माने जा रहे है भारत G7 का सदसे नहीं, लेकिन एशिया महाध्रीक में सिर्फ PM मोधी को समिट में निमंत्रन डेकर बुलाया क्या है, विश्व बिरादरी में इसके बड़े मायने निकाले जा रहे हैं, क्योंकि एटली में हो रहे G7 शिकर सम्मेलन, भारत की छाप हर जगय दिखाईते रही हैं, इसके पीछे दुनिया के सबसे बड़ी आर्थिक शक्तियों के कुछ मजबूरियां भी हैं, भारत के अर्थ व्योस्थाँ G7 के टीन सदसे देशों, फ्रांस, इट्ली और कैनडा से भी बड़ी हैं, आई-म-फ यानि अंतराश्य मुद्राकोश के मताबिक भारत दुन प्रतिशत आबादी कामखाजी है, और 65 प्रतिशत आबादी 35 साल से कम की है, भारत में यूर, स्किल्ड और सेमी स्किल्ड लोगों की अच्छी दाधात है, भारत दुनिया के लिए प्रमुख आर्थिक इंजन बन चुका है, भारत को साध्राइट G7 के सब भी देशों को असी मीतियां बना रहे हैं, जिन में हिंद प्रशांत क्षित्र के साथ करीबी बढ़ाने की बात है, पिछले कुछ सालों में बिटर, फ्रांस और जर्मी यानि यूरप की G7 देशों ने अपनी अपनी इंडो-पैसिफिक रण मीतियां दयार की है, इटली ने भी हाल ही में इंडो-पैसिफिक शित्र के साथ जुड़ने की इच्छा जताई है, भारत से रिष्टे प्रगाड बनाना वक्त की जरूरत है, क्योंकि चीन जैसे चालबास देश की गाड़ किसी भी यूरोपिय देश में नहीं है, अमेरिका भी चीन से अकेले आर्थिक मोर्षे पर चीन की एकॉनमी को भी जी सेवन समो अडवांस नहीं मागदा है, और इसे के साथ खबरों में फिलाल इतना ही, नमस्कार